अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है मसल टिश्यूज़ पर। ठीक है, जैसे कि आपको पता है ह्यूमन बॉडी जो है वो किससे made up of made made होती है। ठीक है, फोर टाइप के टिश्यूज़ जो है वो प्रेजेंट होते हैं ह्यूमन बॉडी में, जिन्हें कहा जाता है। फर्स्ट जो है वो epithelial tissues, second connective tissues, okay, third जो है वो Muscular tissues and fourth जो है वो नर्वस टिश्यूज़। ठीक है, ये फोर टाइप के टिश्यूज़ जो है वो ह्यूमन बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, epithelial tissues, connective tissues, nervous tissues and muscular tissues. ठीक है, ये तीनों टिश्यूज़ क्या, सॉरी, ये जो चार टिश्यूज़ है ये क्या करते हैं, ये ह्यूमन बॉडी का जो है वो स्ट्रक्चर बनाते हैं। ठीक है, लाइक हमारा जो ब्लड है, ब्लड जो है वो is a liquid connective tissue. हमारी जो स्किन है, ठीक है, वो एपिथेलियल टिश्यूज़ की जो है वो बनी हुई है। इसी तरह से ये एक एग्जांपल है। इस, इसी तरह से जो नर्व, हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो किन टिश्यूज़ से जो है वो बना हुआ है, वो नर्व टिश्यूज़ से जो है वो फॉर्म्ड है। इसी तरह से हमारी बॉडी के जो मसल्स हैं वो किसके थ्रू जो है वो मस-, फॉर्म्ड हुए हुए हैं, वो जो है वो Muscular tissues से बने हुए हैं। ठीक है, अब Muscular tissues को जो है वो थ्री टाइप्स में डिवाइड किया गया है। ठीक है, कौन कौन सी जो है वो थ्री टाइप्स हैं। फर्स्ट जो है उन्हें कहा जाता है कार्डियक मसल्स या कार्डियक टिश्यूज़। ठीक है, और इसके अलावा जो है वो स्मूथ मसल्स, और जो थर्ड है हमारे पास वो है स्केलेटल मसल्स। ठीक है, तो ये जो मसल जो है वो कितनी टाइप के प्रेजेंट होते हैं, स्केलेटल मसल्स प्रेजेंट होते हैं, स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होते हैं, इसके अलावा जो है वो कार्डियक मसल्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर इसमें आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि cardiac muscles are involuntary, smooth muscles are involuntary, but skeletal muscles are voluntary. ठीक है, अब इनवॉलंट्री का मतलब क्या होता है कि आ, क्योंकि कार्डियक जो टिश्यूज़ हैं, हमारा जब जो हार्ट बीट करता है, पंप करता है, ब्लड को जो है वो through out the body transport करता है, क्योंकि अगर हार्ट जो है वो ब्लड को पूरी बॉडी में ट्रांसफ़र नहीं करेगा तो ऑक्सीजन जो है वो पूरी बॉडी की तरफ ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी, जो कि हमारी बॉडी के जो इम्पोर्टेंट फंक्शंस हैं, एटीपी प्रोडक्शन है, ठीक है, उससे हीट प्रोडक्शन है, वो सारे के सारे फंक्शंस जो है वो परफॉर्म नहीं हो पाएंगे अगर हार्ट जो है वो ब्लड की सर्कुलेशन जो है वो नहीं करेगी। लेकिन इस पर जो है वो हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता। ठीक है, हार्ट मसल्स जो है, कार्डियक मसल्स जो है वो क्या करते हैं, वो अपना फंक्शन जो है वो खुद ही करते हैं, इस पर हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं होता। इस वजह से इन्हें कहा क्या कहा जाता है, इनवॉलंट्री। मतलब आप ऐसा तो नहीं कर सकते ना कि हार्ट को जो है वो आप खुद ऑर्डर दें कि वो अभी पंप करे और उसके बाद जो है वो ब्लड को पंप करना स्टॉप कर दे, मीन्स वो बीट करे और बीट करना स्टॉप कर दे, ऐसा नहीं होता। ठीक है, it's mean पर उन, it's mean कि उन पर हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं होता, इस वजह से उन्हें कहा जाता है इनवॉलंट्री। इसी तरह से स्मूथ मसल्स जो कि यहाँ पर स्टमक शो किया हुआ है, ठीक है, हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं, ठीक है, ब्लड वेजल्स हैं, वहाँ पर जो है वो स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होते हैं, इन पर भी हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता। ठीक है, क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर हमारा स्टमक है, ठीक है, ठीक है, ये कौन सा फंक्शन जो है वो परफॉर्म करें, हमारे फूड की जो है वो डाइजेशन ऑकर हो रही है, तो इस पर भी जो है वो हमारा कोई कंट्रोल नहीं है कि हम कहें कि हमारा जो है वो जो है वो फूड इस तरह से डाइजेस्ट हो या हम हमारे जो मसल्स प्रेजेंट हैं स्टमक में हम कहें कि वो इतना ज़्यादा जो है वो एक्सपेंड हो या डायलेट, इस पर हमारा जो है वो कोई कंट्रोल नहीं होता। ठीक है, उसके बाद जो थर्ड है skeletal muscle, skeletal muscles are voluntary. ठीक है, it's mean कि ये वॉलंटरी का क्या मतलब है कि इन पर हमारा कंट्रोल होता है, इनके थ्रू जो है वो हम मूवमेंट करते हैं, इन पर हमारा कॉन्शियस कंट्रोल होता है। मीन्स ठीक है, मीन्स इनको जो है वो हम कंट्रोल कर सकते हैं। हम जब हमें मूव करवाना है हमारी आर्म को, लेग्स को, तो हम क्या कर सकते हैं, इन पर हमारा जो है वो वॉलंटरी कंट्रोल होता है। तो इस वजह से हम कहते हैं कि ये जो दो टाइप्स हैं Muscular tissues की, वो क्या है, वो इनवॉलंटरी हैं, और जो स्केलेटल मसल्स हैं वो क्या है, वो जो है वो वॉलंटरी वॉलंटरी है। ठीक है, ये थ्री टाइप्स बताई हुई है, skeletal, smooth, cardiac muscles. Skeletal muscles जो है वो वॉलंटरी हैं, ये इनवॉलंटरी मसल्स हैं इन ऑर्गन्स, और कार्डियक मसल्स जो है वो जस्ट उनके नेम से ही शो हो रहा है, they are found only in the heart. Okay, अब मसल्स के जो है वो फंक्शन क्या होते हैं? सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है, मसल्स जो है वो कौन सा फंक्शन परफॉर्म करते हैं? Muscles helps us move and maintain posture. ठीक है, लाइक जैसे हमने स्केलेटल मसल की बात की कि स्केलेटल मसल्स के थ्रू ही हम क्या कर सकते हैं, हम जो है वो मूव कर सकते हैं, या हमारा जो बॉडी का पोस्चर है, या जो हम जो है वो अप साइड जिस तरह से हम मूव कर रहे हैं, ठीक है, या हम अपना पोस्चर मेंटेन कर रहे हैं, वो किसकी वजह से होता है, वो स्केलेटल मसल्स की वजह से होता है। ठीक है, इसके अलावा भी ये एक इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं जो Muscular tissues होते हैं, क्योंकि जितने भी हमारी बॉडी के टिश्यूज़ हैं, ठीक है, Muscular tissues जो है वो क्या करते हैं, वो हीट की प्रोडक्शन करते हैं। ठीक है, जैसे कि हमारी बॉडी के जितने भी टिश्यूज़ हैं, यानी अगर हम सेल्यूलर लेवल तक भी बात करें, सेल तक, तो सेल्स में जो है वो एक फंक्शन परफॉर्म होता है जिसे कहा जाता है मेटाबॉलिज्म। ठीक है, मेटाबॉलिज्म में फिर दो प्रोसेसेस आते हैं जिसे जिन्हें कहा जाता है कैटाबॉलिज्म एंड एनाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म का मतलब होता है कि फूड जो हम ले रहे हैं, ठीक है, लाइक कार्बोहाइड्रेट्स हैं, ठीक है, इसके अलावा प्रोटीन्स हैं या लिपिड्स हैं, ठीक है, उनका जो मेटाबॉलिज्म होता है ब्रेक डाउन के बाद जो है वो जो मेटा उनका मेटाबॉलिज्म होगा, मेटाबॉलिज्म होने के बाद उनसे एक चीज़ प्रोड्यूस होती है जिसे कहा जाता है एटीपी, एक मॉलिक्यूल प्रोड्यूस होता है जिसे कहा जाता है एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, एटीपी को जो है वो करेंसी ऑफ the body भी कहा जाता है, क्योंकि ये क्या होती है, ये हमारी बॉडी के जो हम फंक्शंस परफॉर्म कर रहे हैं उनके लिए एटीपी जो है वो लाइक एक एनर्जी एनर्जी है, विदाउट इसके हम कोई भी फंक्शन जो है वो परफॉर्म नहीं कर सकते। ठीक है, लेकिन इस फंक्शन से एक चीज़ प्रोड्यूस होती है जिसे कहा जाता है हीट। ठीक है, तो जो Muscular tissues होते हैं, Muscular tissues जो है वो हायर क्वांटिटीज़ में ये जो कैलोरीज हैं, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, लिपिड्स हैं, प्रोटीन्स हैं, ठीक है, इनको बर्न करते हैं और इनसे जो है वो एनर्जी प्रोड्यू एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा फंक्शन जो है वो परफॉर्म करना होता है। तो वो जितनी ज़्यादा एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, जितना ज़्यादा जो है वो मेटाबॉलिज्म का फंक्शन करते हैं, तो उतनी ज़्यादा ही जो है वो उनसे हीट प्रोड्यूस होती है, ठीक है। अबाउट हमारी जो बॉडी की 75% ऑफ द हीट है, ठीक है, वो कौन से टिश्यूज़ जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, वो प्रोड्यूस करते हैं Muscular tissues, ठीक है। बाकी 25% जो है वो दूसरे हमारी बॉडी के टिश्यूज़ जो है वो हीट प्रोड्यूस करते हैं। इस वजह से आ, हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है उन टेम्परेचर को मेंटेन करने में जो है वो मस्कुलर जो मसल्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। इसी वजह से जब अगर कोई फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा कोल्ड डे है तो अगर रनिंग से जो है वो क्या कर सकते हैं, हम अपनी बॉडी का जो है वो टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं। ये एक इफ़ेक्टिव मेथड है बॉडी को जो है वो वार्म अप करने के लिए। ओके, इसके अलावा भी एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है किनका मस, मसल्स का, ठीक है। कौन सा फंक्शन है, रेगुलेट ऑर्गन्स, ठीक है। ये क्या करते हैं ऑर्गन्स में, जैसा कि हमने कहा कि जो स्टमक है, ठीक है, स्टमक जो है वो किस चीज़ का बना हुआ है, स्मूथ मसल्स जो है वो उसमें प्रेजेंट होते हैं। तो वो क्या करते हैं, हमारे जो ये ऑर्गन्स हैं, इंटरनल ऑर्गन्स हैं, ठीक है, उनका उनको जो है वो रेगुलेट करते हैं उनके फंक्शंस को, ठीक है। इसके अलावा इनका क्या फंक्शन होता है कि ये जो है वो हमारी जो कुछ सब्सटेंसेस हैं बॉडी में उनको जो है वो एक एरिया से दूसरे एरिया की तरफ जो है वो ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। लाइक जैसे हमने हार्ट की बात की, जो हार्ट में मसल्स प्रेजेंट है वो क्या करते हैं, वो ब्लड को, ब्लड लाइक एक सब्सटेंस है तो ब्लड को जो है वो ट्रांसपोर्ट करते हैं थ्रू आउट the body. इसी तरह से जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है, लाइक जैसे हमने बात की कि स्टमक है, स्टमक में स्मूथ मसल्स होते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो फूड को जो है वो फर्दर जो है वो एक एरिया से, एक पार्ट से जो है वो दूसरे पार्ट की तरफ फूड की भी जो है वो ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, ठीक है। तो ये थे Muscular tissues के ओवरऑल फंक्शंस, ठीक है। ये तीनों के फंक्शन के हमारे जो इस स्केलेटल मसल्स हैं, कार्डियक मसल्स हैं, स्मूथ मसल्स हैं, वो कौन-कौन से फंक्शंस जो है वो ओवरऑल परफॉर्म करते हैं, ठीक है। ये जो है वो स्केलेटल मसल्स हैं, ठीक है। इसके स्केलेटल मसल्स जो है वो किसके साथ अटैच्ड होते हैं, स्केलेटन के साथ, मींस बोन्स के साथ जो है वो अटैच्ड होते हैं। और इनका फंक्शन क्या होता है, ये जो है वो वॉलंटरी मूवमेंट परफॉर्म करवाते हैं, ठीक है। और क्योंकि ये ये जो है वो बहुत ज़्यादा फंक्शन परफॉर्म करते हैं, अगर हम बहुत ज़्यादा वर्क लोड जो है वो करें तो Muscular tissues क्या हो जाते हैं, Muscular tissues जो है वो <clears throat> जो है वो रैपिडली फटीग हो जाते हैं, मतलब उनमें जल्दी से जो है वो थकावट हो जाती है, ठीक है। अब स्केलेटल मसल्स के ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक हैं कि स्केलेटल मसल्स किस तरह से होते हैं। स्केलेटल मसल जो है वो किसके साथ अटैच्ड होते हैं, स्केलेटल मसल जो है वो टेंडन्स के साथ अटैच्ड होते हैं, और टेंडन्स जो है वो किसके साथ अटैच्ड होते हैं, टेंडन जो है वो फिर जो है वो बोन्स के साथ अटैच्ड होते हैं। मीन्स ये टेंडन जो है वो एक कनेक्टिव टिश्यू है। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बात की कि ह्यूमन बॉडी में फोर टाइप के टिश्यूज़ होते हैं, ठीक है, epithelial tissues, connective tissues, muscular tissues and nervous tissues, ठीक है। तो टेंडन जो है वो कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं, वो क्या करते हैं, वो <clears throat> जो मसल्स हैं उनको बोन्स के साथ अटैच करते हैं, ठीक है। ये एक इनका करेक्टरिस्टिक है जो कि स्मूथ मसल और कार्डियक मसल में जो है वो इस तरह का करेक्टरिस्टिक नहीं होता, क्योंकि हार्ट में जो है वो बोन प्रेजेंट नहीं होती, तो इस वजह से टेंडन की ज़रूरत नहीं होती। इसीलिए जो स्मूथ मसल्स हैं, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स हैं, वहाँ पर कोई भी बोन्स प्रेजेंट नहीं होती, तो इस वजह से ये जो टेंडन्स अटैच करते हैं मसल्स को बोन्स के साथ, वो सिर्फ किसके लिए है, वो जो है वो स्केलेटल मसल्स के लिए है, ठीक है। और आपको इसका फंक्शन पता है कि इनका फंक्शन क्या है, ये मूवमेंट और लोकोमोशन में जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ये जो है वो स्केलेटल मसल्स जो है वो वॉलंटरी हैं, ठीक है। अब अगर फॉर एग्जांपल अगर आप Muscular tissues को, स्केलेटल मसल्स को माइक्रोस्कोप के अंडर देखें तो उन पर जो है वो कुछ एक लाइंस जो है वो अपीयर्ड होती हैं, जिन्हें कहा जाता है स्ट्राइप्ड, ठीक है। स्ट्राइप्ड या इनके लिए जो वो स्ट्रिएटेड, स्ट्रिएशन का वर्ड भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। असल में ये स्ट्रिएशंस क्यों होती हैं, क्योंकि जो मसल Muscular tissues हैं, स्केलेटल मसल्स हैं, उनमें हायर क्वांटिटी में प्रोटीन्स प्रेजेंट होती हैं, जो क्या करती हैं Muscular tissues को ये अपीयरेंस प्रोवाइड करती हैं कि वो इस तरह से स्ट्रिएटेड, उन पर लाइंस लाइंस जो है वो नज़र आती हैं, ठीक है। वो प्रोटीन्स कौन सी होती हैं, उन प्रोटीन्स को ओवरऑल जो है वो मायोफिब्रिल्स भी कहा जाता है। मायो का जो वर्ड होता है वो यूज़ होता है मसल्स के लिए, ठीक है। और फिब्रिल्स जो है वो ये प्रोटीन होती हैं, लाइक कौन कौन सी मायोफिब्रिल्स, एक्टिन एंड मायोसिन, जिसकी वजह से स्केलेटल मसल्स पर जो है वो स्ट्रिएशंस अपीयर होती है, ठीक है। और स्केलेटल मसल्स जो है वो एज कंपेयर टू स्मूथ और कार्डियक मसल्स के जल्दी फटीग हो जाते हैं, ठीक है। एक रीज़न ये भी है क्योंकि कार्डियक मसल जो है वो हमारा जो है वो 24 आवर्स जो है वो वर्क करता रहता है, तो अगर वो फटीग हो गए तो हमारी बॉडी के जो है वो जो है वो फंक्शन परफॉर्म नहीं होंगे, डेथ होकर हो सकती है, ठीक है। तो इस वजह से वो कार्डियक मसल्स भी जो है वो फटीग नहीं होते इतना जल्दी और स्मूथ मसल्स भी जो है वो फटीग नहीं होते, लेकिन जो स्केलेटल मसल्स हैं वो ईजीली फटीग हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा इनकी एक एबिलिटी होती है इसके स्केलेटल मसल्स की कि ये स्ट्रेचिंग करते हैं, ठीक है। स्ट्रेच करके करने के बाद जो है वो ये वापस अपनी ओरिजिनल शेप में भी जो है वो आते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये जो मैंने आपको बात बताई स्ट्रिएटेड अपीयरेंस जो है वो किसकी वजह से होती है, मसल फाइबर्स पर, मसल स्केलेटल मसल्स पर वो होती है एक्टिन एंड मायोसिन की वजह से, ठीक है। एक बात और यहाँ पर यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है मसल फाइबर्स, तो ये जो स्केलेटल मसल्स हैं इनके लिए एक और वर्ड भी यूज होता है जो मसल्स है मसल फाइबर्स, क्योंकि ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं नर्व फाइबर्स की तरह, नर्व टिश्यूज की तरह।
ठीक है, तो इस वजह से इन्हें फाइबर्स भी कहा जाता है। इसके अलावा इनका क्या फंक्शन होता है, ये पावरफुल कॉन्ट्रैक्शन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से जो है वो कोई भी फंक्शन लाइक अब हार्ट जैसे कॉन्ट्रैक्शन करता है तो वो क्या करता है, वो थ्रू आउट the body जो है वो ब्लड की ट्रांसपोर्टेशन करता है, ठीक है। मतलब एक ये प्रिसाइज मतलब कंडीशन में जो है वो एक एडिक्वेटली जो है वो कॉन्ट्रैक्शन करता है जो प्रॉपर तरीके से फंक्शन परफॉर्म करवाने के लिए इम्पॉर्टेंट होती है। <clears throat> ठीक है, अब जो है वो स्केलेटल मसल्स डायरेक्टली अपना ये फंक्शन परफॉर्म नहीं कर सकते विदाउट एनी अदर, एक जो सिस्टम है हमारी बॉडी का विदाउट सिस्टम के कंट्रोल के स्केलेटल मसल्स जो है वो क्या कर सकते हैं, अपने जो है वो स्टिमुलेट नहीं हो सकते, मूवमेंट नहीं कर सकते, ठीक है, मतलब उनके उनको जो है वो स्टिमुलेशन ज़रूरी है। वो कौन, वो स्टिमुलेशन कौन प्रोवाइड करता है, वो प्रोवाइड करता है नर्वस सिस्टम्स, मोटर न्यूरॉन्स, ठीक है। मोटर न्यूरॉन्स, मोटर न्यूरॉन्स क्या करते हैं, वो क्या करते हैं, मोटर न्यूरॉन्स जो है वो मसल्स को स्टिमुलेट करते हैं, जिसकी वजह से मसल जो है वो स्ट्रेच होते हैं। उसके बाद उनका पूरा का पूरा जो है वो मैकेनिज्म कॉन्ट्रेक्शन का इस जो है वो स्टार्ट होता है, ठीक है। इसके अलावा जो Muscular tissues हैं उनमें हायर क्वांटिटी में जो है वो नर्व्स प्रेजेंट होती हैं और ब्लड वेसल्स भी प्रेजेंट होती हैं, जो क्या करती हैं, Muscular tissues की तरफ ब्लड सप्लाई करती हैं। It's mean <clears throat> skeletal muscles are well supplied with nerves and blood vessels, okay. उसके बाद सेकंड जो है हमारे मसल्स हैं उन्हें कहा जाता है स्मूथ मसल्स, ठीक है। स्मूथ मसल्स कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं? Smooth muscles are found in the walls of hollow structures including veins and blood vessels, ठीक है। जो स्मूथ मसल्स इंटरनल ऑर्गन्स हैं हमारी बॉडी के वहाँ पर भी प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा जो है वो वेन्स हैं, ब्लड वेजल्स हैं, ठीक है, मेनली जो ब्लड वेजल्स हैं वहाँ पर जो है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। स्मूथ मसल्स का जो है वो यहाँ पर भी लिखा हुआ है कहाँ कहाँ पर, लंग्स में भी जो है वो स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होते हैं, स्टमक, ईसोफेगस, इंटेस्टाइन मीन्स जो हमारी डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है वहाँ के जो हॉलो ऑर्गन्स हैं टोटली वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर स्मूथ मसल्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा ब्लड वेजल्स पर, वेन्स पर, ठीक है। ये इनका एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन होता है कि ये जो है वो फ्लूइड्स के फ्लो को जो है वो मेंटेन करते हैं, ठीक है। फ्लूइड की लाइक आपको पता है जो ब्लड वेजल्स हैं उनमें जो है वो ब्लड प्रेजेंट होता है, जो कि फ्लूइड है तो उसकी ट्रांसपोर्टेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। और क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा इन पर वर्क लोड होता है तो ये क्योंकि वाइटल फंक्शंस जो हमारी बॉडी के हैं वो किसके थ्रू परफॉर्म हो रहे हैं, स्मूथ मसल्स के थ्रू जो है वो परफॉर्म हो रहे हैं, तो इस वजह से जो मस्क्यू सॉरी जो स्मूथ मसल्स हैं वो इजीली फटीग नहीं होते, ठीक है। अब यहाँ पर भी जो है वो डिस्क्रिप्शन लिखी है कि स्केलेटल मसल आपको याद हो गया होगा कि उनमें जो है वो कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट है। तो यहाँ पर स्मूथ मसल्स भी हैं। स्मूथ मसल्स को स्मूथ मसल्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि जैसे कि हमने कहा कि स्केलेटल मसल्स को अगर अंडर माइक्रोस्कोप देखें तो उस पर स्ट्रिएशंस नज़र आती हैं, लेकिन स्मूथ मसल्स पर कोई ऐसी स्ट्रिएशन नहीं होती जिसकी वजह से जो है वो उन्हें स्मूथ मसल्स कहा जाता है, ठीक है। और ये जो है वो एक बंडल्स की फॉर्म्ड में जो है वो ये शीट्स की तरह जो है वो प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा ये किस तरह से कॉन्ट्रेक्शन करते हैं, ये जो है वो इनवॉलंटरी है, मीन्स इन पर कोई जो है वो कंट्रोल नहीं होता। तो इस वजह से क्योंकि इस पर कोई कंट्रोल नहीं होता तो ये नर्वस सिस्टम के कौन से सिस्टम के थ्रू जो है वो वर्क करते हैं, जिसे कहा जाता है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, ठीक है। Autonomic nervous system nervous system का वो पार्ट है जो इनवॉलंटरी फंक्शंस को जो है वो कंट्रोल करता है, और जो सेकंड पार्ट है जिसे कहा जाता है सोमैटिक नर्वस सिस्टम, वो क्या करता है, वो वॉलंटरी फंक्शंस जो है वो परफॉर्म करता है, ठीक है। ये बात हम डिस्कस कर चुके हैं कि कहाँ कहाँ पर जो है वो स्मूथ मसल जो है वो प्रेजेंट होते हैं और किस तरह से वो फ्लूइड की ट्रांसपोर्टेशन को या उसके फ्लो को जो है वो मेंटेन करते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो हेयर सेल्स हैं, ठीक है, हेयर सेल्स प्रेजेंट होते हैं स्किन में, उसमें भी जो है वो स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होते हैं। जो आई के प्यूपिल्स हैं या ग्लैंड्स हैं हमारी बॉडी के जो सीक्रेशन प्रोवाइड करते हैं, डक्ट्स हैं डिफरेंट, ईसोफेगस है, ब्रोंकाई जो लंग्स में जो है वो एयर की ट्रांसपोर्टेशन करते हैं ऑक्सीजन की, ठीक है, इंटेस्टाइन, स्टमक, ब्लड वेसल्स इनमें जो है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इनकी जो कॉन्ट्रेक्शन होती है वो थोड़ा सा स्लोली होती है और एक रिदमिकली होती है, मीन्स एक पैटर्न, एक प्रॉपर तरीके से इनकी लाइक एक एक अगर जो सेल है, मसल है, उसमें जो है वो कॉन्ट्रेक्शन ऑकर हुई तो स्लोली रिदमिकली सारे जो मसल्स हैं उनमें भी जो है वो कॉन्ट्रेक्शन परफॉर्म होती जाएगी, ठीक है। और ये भी जो है वो ये क्या होते हैं, ये भी हमने डिस्कस किया कि ये जो है वो स्लोली फटीग होते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे जो ये थर्ड है लास्ट का, जिन्हें कहा जाता है कार्डियक मसल्स, ठीक है। कार्डियक मसल्स जो है वो स्ट्राइप्ड होते हैं, अगर इनको हम अंडर माइक्रोस्कोप देखें तो इन पर जो है वो स्ट्रिएशंस नज़र आती हैं, ठीक है। ये कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, they are found in the heart and tips of blood vessels, ठीक है। इंटरनल जो ब्लड वेजल्स का स्ट्रक्चर था वहाँ पर नहीं, लेकिन जो टिप्स हैं ब्लड वेजल्स की उन पर जो है वो कुछ कार्डियक मसल्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं। ये ये किसके थ्रू कंट्रोल होते हैं, ये जो है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के थ्रू भी कंट्रोल होते हैं और इनमें अपना भी एक पेस मेकर होता है कि वो क्या करता है, वो थोड़ी सी कॉन्ट्रेक्शन को जो है वो मेंटेन करवाता रहता है, ठीक है। पेस मेकर जो खुद ही खुद जो है वो कॉन्ट्रेक्शन जनरेट करवाता है और कार्डियक मसल जो है वो फटीग नहीं होते, ठीक है। कार्डियक मसल जो है वो कहाँ पर हार्ट में पाए जा प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा जो ends of main blood vessels हैं, ठीक है, main blood vessels like aorta, और यह जो मेन ब्लड वेसल्स है वहाँ पर जो है वो प्रेजेंट होते हैं। ये इनवॉलंटरी होते हैं, स्ट्रिएशंस प्रेजेंट होती हैं क्योंकि इनमें भी जो है वो प्रोटीन्स जो है वो अरेंज्ड होती हैं, इस वजह से इन पर जो है वो स्ट्रिएशंस अपीयर होती हैं। ये जो है वो फटीग नहीं होते और इनकी जो मूवमेंट है वो भी रिदमिक कॉन्ट्रेक्शन है वो भी रिदमिकल होती है, ठीक है। लाइक अगर एक जो है वो मसल इनका जो सेल है वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो कंटिन्यूअसली दूसरे सारे के सारे सेल प्रॉपर तरीके से जो है वो कंट्रोल होते जाएंगे, ठीक है। नर्वस सिस्टम के थ्रू कंट्रोल होते हैं, लेकिन फॉर एग्जांपल अगर नर्वस सिस्टम के थ्रू मैसेज नहीं आ रहा तो विदाउट नर्वस सिग्नल्स के भी उनका जो अपना एक पेस मेकर प्रेजेंट होता है, ठीक है, उसे कहा जाता है साइनोएट्रियल नोड, वो जो है वो उसकी कॉन्ट्रेक्शन को कंट्रोल करता है। फॉर एग्जांपल अगर साइनोएट्रियल नोड में जो है वो प्रॉब्लम कॉज हो जाए तो फिर एक और नोड होता है, ठीक है, जिसे ऐसे नोड कहा, सॉरी जो साइनोएट्रियल नोड के बाद एक और नोड होता है जिसे कहा जाता है एवी नोड, ठीक है। फिर वो जो है वो विदाउट नर्वस कंट्रोल जो है वो हार्ट की कॉन्ट्रेक्शन को कंट्रोल करता है, ठीक है। इसके अलावा जो <clears throat> क्योंकि कार्डियक मसल्स जो है वो उनको 24 आवर्स काम करना है तो उनको बहुत ज़्यादा एनर्जी की भी ज़रूरत होती है, तो इस वजह से इनमें क्या होता है, इनमें हायर क्वांटिटी में जो है वो मायोकॉन माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो प्रेजेंट होते हैं जो हार्ट मसल्स के लिए एटीपी जनरेट करते रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक और प्रोटीन प्रेजेंट होती है, उस प्रोटीन को कहा जाता है मायोग्लोबिन, ठीक है। जैसे कि रेड ब्लड सेल्स में हीमोग्लोबिन होती है, हीमोग्लोबिन का क्या काम होता है, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है। इसी तरह से जो कार्डियक मसल्स हैं उनके पास अपनी ये प्रोटीन प्रेजेंट होती है जिसे कहा जाता है मायोग्लोबिन। ये क्या करती है, ऑक्सीजन की जो है वो ट्रांसपोर्टेशन करती है। इसके अलावा क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है ऑक्सीजन की, बहुत ज़्यादा एटीपी प्रोडक्शन की रिक्वायरमेंट होती है, तो इस वजह से जो ब्लड वेजल्स हैं, ब्लड वेजल्स के पास जो है वो ब्लड वेजल्स की जो सप्लाई है, मींस जो ब्लड की ट्रांसपोर्टेशन है हार्ट मसल्स की तरफ, कार्डियक मसल्स की तरफ, वो हायर होती है, ठीक है। इसमें जो है वो हमने इसके स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस किया, सॉरी हमने जो है वो तीनों मसल्स के बारे में डिस्कस किया कि कौन कौन से मसल्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं, Muscular tissues प्रेजेंट होते हैं और इनमें इनकी इनमें जो है वो क्या डिफरेंस है, ठीक है। हमारी सेकंड जो वीडियो होगी, लेक्चर होगा, उसमें जो है वो हम इंशाल्लाह इन तीनों के जो है वो माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के बारे में जो है वो डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़, thank you, अल्लाह हाफिज़।
पट्टी की शाही।